दोस्तों, मेरा नाम इंद्र विजय है और मैं VIDHAN LAW CLASSES के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपसे मध्य प्रदेश सिविल जज पर जो writ लगी हुई है, एग्ज़ाम पर जो writ लगी हुई है, उस पर मैं चर्चा करने जा रहा हूँ। आप लोगों को पता है कि 26 को रिज़ल्ट आने वाला था और 26 से ही हम लोग जो हैं वेट कर रहे हैं। आज तीन दिन हो चुके हैं, ना तो पढ़ाई में मन लगा है और ना ही हम लोग कोई और दूसरा काम कर पा रहे हैं। बस रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं और रिज़ल्ट के बारे में ही सोचते रहते हैं। और रिज़ल्ट ना आने की मुख्य वजह आपको पता ही है कि ऑर्डर है जो writ पिटीशन पर होना था। और आपको ये भी पता होगा कि ये जो writ पिटीशन है, एक writ पिटीशन नहीं है, 19 writ लगी हुई हैं और 19 writ में अलग-अलग सब्जेक्ट मैटर उठाए गए हैं। तो आज हम लोग उसी पर चर्चा करने वाले हैं कि जो सब्जेक्ट मैटर हैं उन पर क्या डिसीजन हो सकते हैं, क्योंकि मैंने प्रोसीडिंग सुनी हुई है हाई कोर्ट की और प्रोसीडिंग देखी हुई है। उस प्रोसीडिंग को देख के हमें क्या लगा, तो मैं एक एक टॉपिक पे बात करने वाला हूँ कि उन टॉपिक पे क्या हो सकता है, क्या डिसीजन आ सकता है हाई कोर्ट का। सबसे पहले हम ओबीसी आरक्षण पर बात करने वाले हैं। आपको पता होगा कि writ पिटीशन में ये क्वेश्चन उठाया गया था कि ओबीसी आरक्षण जो दिया गया है मध्य प्रदेश सिविल जज में वो जनरल के इक्वल है। आपने देखा होगा 70% वाला क्राइटेरिया भी इक्वल ही था पहले, और मेंस में भी मार्क्स इक्वल ही हैं और इंटरव्यू में भी 20% का जो क्राइटेरिया है वो, अ, 40% का जो क्राइटेरिया है वो भी लगभग सेम है। तो ओबीसी वालों ने मांग की थी और इस पर बात चल रही है, तो हो सकता है कि ओबीसी को कुछ रिलीफ मिल जाए। उस प्रोसीडिंग को देख के हमें यही लगता है कि हो सकता है कि ओबीसी को कुछ रिलीफ मिल जाए। और पहले भी आपने देखा होगा कि एक इंटरिम रिलीफ दी गई थी जिसमें 70% से सिलेक्शन का क्राइ-, क्राइटेरिया उठा के 50% कर दिया गया था। जो दूसरा सब्जेक्ट मैटर है जो writ पिटीशन में उठाया गया था वो था ईडब्ल्यूएस आरक्षण, जो इकोनॉमिकली वीकर जोन है उसके लिए जो आरक्षण होता है 10%, वो अभी तक मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के किसी भी एग्ज़ाम में नहीं दिया जा रहा था और इस पर भी writ लगाई गई है। और इस पे जो डिसीजन आने वाला है वो ये हो सकता है कि, अ, जो 10% का जो आरक्षण है वो इस बार भी ना दिया जाए, नेक्स्ट वैकेंसी से एप्लीकेबल करने की बात वो कर सकते हैं आज के ऑर्डर में। और ये सब चीज़ें बस हम प्रोसीडिंग सुनने के आधार पर और अपने, आ, एक तरीके से व्यूज़ हम रख रहे हैं, ऐसा कोई हमें जानकारी अंदर से नहीं मिली है, बस हम अपनी बातें रख रहे हैं जो हमें समझ में आई हैं। इसके बाद आता है इंटरव्यू में जो 40% का क्राइटेरिया है, 50 में से 20 नंबर लाने की बात की जा रही है, मिनिमम मार्क्स तय किए गए हैं मध्य प्रदेश सिविल जज के संबंध में। तो इस पर जो, अ, निर्णय आने वाला है वो निर्णय सुप्रीम कोर्ट के जो पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट के निर्णय के अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट ने दिया है उसी के आधार पर आएगा। और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये बोल दिया है कि कोई भी अथॉरिटी जो सिलेक्शन करती है वो इंटरव्यू में मिनिमम मार्क्स तय कर सकती है, उसके पास अथॉरिटी है और वो कितने भी कर सकती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इसी आधार पर मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में जो 40% वाला क्राइटेरिया इंटरव्यू में मिनिमम मार्क्स तय किए गए हैं उस पर डिसीजन वही आने वाला है, यथावत रहेगा, उसमें कोई चेंज होने की संभावना नहीं है।
इसके बाद जो नेक्स्ट बात होने वाली है वो है सेवेंटी परसेंट एल एल बी में मार्क्स या तीन साल की प्रैक्टिस। इसके पहले एक चीज़ और बात कर लेते हैं कि जो 18 ऑर्डर सीट मांगी गई थी तीन साल की प्रैक्टिस में, तो उस 18 ऑर्डर सीट पे पहले ही माननीय चीफ जस्टिस साहब बोल चुके हैं, वो अपने ऑर्डर में ये स्पष्ट कर चुके हैं कि 18 ऑर्डर सीट अब रिक्वायर्ड नहीं है। उसके लिए मेज़र करने के लिए या उसको तौलने के लिए जो तीन साल का एक्सपीरियंस है उसके लिए वो बाद में कुछ आ, मानक निर्धारित करेंगे। तो हो सकता है कि वो प्रैक्टिस को तौलने के लिए जो मानक निर्धारित करने हैं वो यहाँ वो तय कर सकते हैं। इसके बाद जो हम लोग लास्ट चीज़ पे आने वाले थे कि तीन साल की प्रैक्टिस और सेवेंटी परसेंट की जो बात चल रही थी, जो क्राइटेरिया हाई कोर्ट ने रखा था, और हाई कोर्ट के क्राइटेरिया के पहले ही आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश राजपत्र में आ, सर्विस रूल में संशोधन करके ये चीज़ जोड़ी गई थी, जिसके संबंध में सुप्रीम कोर्ट ने इंटरिम रिलीफ दी थी और उसके आधार पर सभी लोगों ने एग्ज़ाम दिया है। उस पर हो सकता है कि हाई कोर्ट जो है राजपत्र में जो चीज़ पब्लिश हो चुकी है उसी पर ही फोकस करे, उसी पे ही आ, मतलब उसी पर ही निर्णय दे और बोल सकता है, उसको यथावत रख सकता है, या हल्के फुल्के चेंज के साथ जैसे परसेंटेज कम कर दे या तीन साल की प्रैक्टिस में कुछ रिलैक्सेशन दे दे, ये सब चीज़ें वो कर सकती है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट। बाकी उसमें हमें बहुत बड़े चेंजेस आने की संभावना नहीं लग रही है। बाकी इस पिटीशन में जो भी निर्णय होता है उसके आधार पर आपको पता होगा कि यदि छात्रों के हित में ये डिसीजन नहीं आता है तो छात्र जो कैंडिडेट हैं वो सुप्रीम कोर्ट में इस ऑर्डर को चैलेंज कर सकते हैं। पर इस पूरे दौर में सबसे बड़ी समस्या ये है कि मेंस के लिए टाइम बहुत कम बचा हुआ है और इतने कम टाइम में तैयारी कर पाना बहुत कठिन हो जाता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए हाई कोर्ट को जल्दी निर्णय देना चाहिए और लोगों के पास टाइम होना चाहिए इस निर्णय को चैलेंज करने के लिए। चलिए, ऐसी और जानकारी के लिए जुड़े रहिए VIDHAN LAW CLASSES से। Thank you.